दो कलर में भी प्यारा सा सुंदरश्रप अलग तरीके का दोर मैट बनाएंगे। फ्रेंड्स मैंने ये दो कलर लेलिए हैं ये मैंने पूरानी चुन्नी लेहे तो देखेए पुरानी चुन्नी को मैंने उन से बनाना चाहें तो उन से भी बना सकते हैं मैं एकरम से भी बना सकते हैं मैं इसे पुराने चुन्नी से बनाऊंगी तो देखिए उसके लिए फ्रेंट्स मैं नहीं हापर दो कलर की चुन्नी ले ली है और ये आठ नंबर के निडल्स ले ली है अगर आप इसमें नो नमबर की निडल्स ले तो इस चुनने की थोड़ी सी पतली पतिया काट ले तो इस तरह से देखिए हम यहाँ पर आप बनाना शुरू करते हैं तो चलिए पहले मैं यहाँ पर फंदे डाल लूँगी फंदे मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से डाल लूँगी देखिए इस तरह से हम एक नोट बना लेंगे यह देखिए मैं आपको दिखा देते हूँ है एक बार कैसे लगाएंगे नोट तो मैंने पहले लगा लिया देखिए इस तरह से हम इसको लेंगे यहाँ पर और ऐसे पकड़के ऐसे लगा देगे इस तरह से हम यहाँ पर नोट लगाएंगे तो यहाँ पर मैं अब तीस फंदे डालों भी देखिए दो, तेन, चार, पाच, चे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, सोला, सत्रा, अठारा, उन्निस, बीस, एकिस, बाइस, तेस, चोविस, पचिस, चबिस, स्ताइस, अठाइस, उनतिस, और ये, तीस, देखिए, यहाँ पर मैंने तीस फंदे डाल लिये हैं, इस तरह से देखिए, भूच जादा टाइट भी फंदे ने डालेंगे, हम और भूच जादा लूज फंदे भी ने डालेंगे, बिल्कुल इस तरह के फंदे डालेंगे, जो हमारी नेडल्स में आराम से गुम जाएं, ऐसे, तो देखिए, काउंट कर देती हूँ, एक, दो, तेन, चार, पान, चे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उनिस, विस, इकिस, बाईस, तेज, चोविस, पत्चिस, चबिस, ताइस, अठाइस, उनिस, तीस, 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 पंदे डाल लिए हैं, और हम फस्ट से ही यहां पर डिजैन शुरू करेंगे इस तरह से देखें यहां पर देखें तीन फंदे हम इस कलर के बनाएंगे एक दो और तीन फंदे बनाएं पिंक कलर के अब यहां पर हम सेकिंड कलर एड़ करेंगे तो उसके लिए देखें हम यहां पर इस कलर को इस तरह से एड़ कर लेंगे इसमें एक लोखे इस पक्टे को आगे ले लेंगे दो तेन चार पांच चे साथ आथ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा सोला सत्रा अठारा उन्निस बीस एकिस बाइस तेस और ये चोविस देखें चोविस फंदे मैंने ग्रीन कलर से बना लिए और तेन फंदे हमने लास्ट वाले छोड़ दिये हैं ये बिना बुने तो वापिस यह इसे पलट जाएंगे देखें इस पंदे को हम उतारेंगे ऐसे और शेदी सिलाई में जो फंदा जिस कलर से है उसी कलर से हम बना लेंगे इस तरह से देखें जो फंदा जैसा है वैसे ही बना लेंगे बहुत ही आसान है बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगा देखें जब बनाने लगेंगे तो आपको बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी बिगनर भी इसे आसानी शे बुन सकते हैं जिने उल्टा सीधा बनाना आता है इस तरह से देखिए ऐसे हम बनाएंगी सीधी सलाई में हमें कुछ भी चेंज नहीं करना है जो फंदा जिस कलर से है पूशी कलर से बना लेंगे यहां पर देखिए अब देखिए ग्रेन पटी पीछे की ऐसे पूट पिंक वाले पटी आगे को लेके आएंगे इस तरह से देखिए यह जो तेन फंदे है पिंक कलर के यह पिंक कलर से बना लेंगे लास्ट वाला फंदा देखिए सीधा बनाएंगे इस तरह से देखिए नापर सीधा बना लेंगे आब देखिए उल्टी रोपए हमें इस फंदे को उतार लेंगे बनाएंगे नहीं एक बार इसे बनाना है, एक बार विगेर बुना उतारना है, तो ये तीन एक फंदा गरीन वाला पिंक कलर से बना लेगे, ये चार फंदे हो गई, बाके उल्टी रो देखिए, उल्टा-उल्टा बनाएंगे, लास्ट के तीन फंदे हम फिर से छोड़ देंगे, देखिए इस पट्टी को हम साथ में दबा लेंगे तीन तीन फंदे हमें पिछे की साइड छोड़ते वे जाना है और आपगे की साइड एक एक फंदा बनाते वे जाना है तो देखिए यहां पर तीन फंदे में देखिए छोड़ दूँगी और वापिस इसे पलट जाएंगे देखिए तीर्ष पंदेका यह काफी बड़ा बन के आएगा अगर आप इसे और भी बड़ा बनाना चाहे हैं तो बना सकते हैं आप इसे अगर 40 फंद का बनाए तो इसमें 4-4 फंद छोड़ते वेजाएं जैसे हम पिछे की साइड तीन फंदे छोड़ते वेजा रहे हैं इस तरह से आप इसमें 4-4 फंदे छोड़ते वेजाएं आगे की तरफ हमें एक एक फंदा ही दूसरे कलर में चेंज करना है, तो देखे, इस पट्टी को हम इस तरह से भुमा लेंगे, जब हम पट्टी चुन्णी की कटिंग करते हैं, तो उस वक्त, देखे, बिना गाठड़ लगाई हमने इसने कटिंग की है, इसकी वीडियो मैंने देखिए अपने चैनल पे डाल रखी है आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं ये देखिए सीरी सलाई में हमें कोई भी चेंज नहीं करना है सीरी सलाई ऐसे ही उल्टा-उल्टा बनानी है जो फंदेज इस कलर से है देखिए ग्रीन पटी को पीछे की तरफ करेंगे और पिंक पटी को नीचे से उपर की तरफ लेके आगे को लेके आएंगे इस तरह से देखिए ऐसे और इस पटी को टाइट कर लेंगे लास्ट वाला फंदा सीधा बना लेंगे ऐसे देखे उल्टी सलाई में हम फिर से दो, तीन, चार और एक फंदा गरीन वाला फिर से पिंक से बनाएंगे तो यहाँ पर हमारे पांच फंदे होगे पिछे की साइड हम फिर से तीन, तीन फंदे छोड़ेंगे और आगे की साइड यहाँ पर हम देखे पांच हो गए हमारे हमें यहाँ पर नो फंदे बनाने हैं तो चलिए मैं 9 फंदे याँ पर बना लेती हूँ पिंक वाले गरीन वाले पिंक कलर के और 3-3 करते वे याँ पर सभी फंदे देखिए 3-3 करते वे छोड़ूंगी तो मैं आपको दिखाऊंगी फिर ये देखिए याँ पर 2-4-6-8 आठ फंदे मैंने बना लिये हैं पिंक कलर से एक फंदा मैं और बनाऊंगी देखिए उस फंदे को मैं आपके बना के दिखाऊंगी 2-3-4-5-6-7-8 और एक ये ले लिया गरीन वाला 9 नो फंदे होगे तीन फंदे हमने छोड़ दिए वापिस देखिए हम यहीं से पलट जाएंगे ये नो फंदे जो हैं पिंक वाले इन फंदों को बना लेंगे देखिए इस फंदे को उतारेंगे बनाएंगे नहीं जो 9 फंदे थे 9 फंदों को हम बनाएंगे देखिए 3-3 फंदे पीछे की साइड करते हुए मैंने छोड़ दिये हैं और 9 फंदे आगे की साइड एक एक करते हुए पिंक कलर के बना लेंगे देखिए इस तरह से पूरी रो उल्टा उल्टा पिंक कलर से बना लेंगे एक रो यह बनाएंगे और एक रो उदर से बनाएंगे तो यहां पर हम दो रो पूरी पिंक कलर से बना लेंगे जो फंदे हमने तीन तीन करके छोड़े थे सभी फंदे हम देखिए पिंक कलर के बनाएंगे यह देखिए यह देखिए तीस फंदे का काफी बड़ा बन के आएगा अगर आप इसे बड़ा बनाना चाहें चोटा बनाना चाहें तो आप इसे डीस फंदे में बना लें बीस फंदे में बनाए तो आप पिछे की साइड दो-दो फंदे छोड़ते वे जाएं इस तरह से देखिए यहाँ पर जो तीन फंदे यह पिंक वाले छोड़े थे इन फंदों को भी देखिए हम पिंक कलर से बना लेंगे लास्ट तक पूरी रोह हमें पिंक कलर से बनानी है और इस पट्टे को सतरह से देखिए चाहाथ में दबा लेंगे इस साइड से असे दबा लेंगे ताखि हमारा उल्ठी साइड से भी फिनीसिं के साथ बनके आए इस तरह से अब यहां पर देखिए इस पंदे को उतारेंगे बनाएंगे नहीं और पट्टे को आपनी तरफ कर लेंगे और पूरी रो ये रो भी हमपिंग कलर से उल्टा उल्टा बना लेंगे इस तरह से देखिए और इस पट्टे को देखिए साथ में इस तरह से फोल्ट कर लेंगे इस तरह अंदर की साइडा से फोल्ट कर लेंगे ये देखिए last वाला फंदा सीधा बनाएंगे इस तरह से लास्ट वाला फंदा हर शलाए में देखिए हमें सीधा बनाना है तो हमारी इस तरह से किनारी बन क्याएंगे बहुती फिनिशिंग के साथ देखिए य Bernardai half proven के complete है तो चलिए अब देखिए यहाँ पर हम देखें एक दो तेन चार पाच छे साथ आठ पोरियें नू नू फंदे पिंक कलर से बनाएं बाके देखें सब इफंदे हम गरीन कलर से बना लेंगे इस तरह से देखें इस पट्री वो पीछ पल की साथ छोड़ देंगे ऐसे यह देखें लास्ट के तीन फंदे हम फिर से छोड़ देंगे इस तरह से देखें तीन फंदे छोड़ेंगे और वो आपके सेई से बलट जाएंगे इस तरह से तीन फंदे वीईरबने छोड़ने हैं इस फंदे को देखें उतारेंगे बनाएं नए और याप पर देखिए सीधी सलाई में हमें कोई भी चेंज नी करना है जो फंदेजिस कलर शे हैं उसी कलर से बनाते बें कम्प्लेट करने हैं आपको देखें जो भी कलर पसंद है आप उसी कलर से बना लें मेरे पास ये दो कलर थे तो मैंने इन कलर से बनाया है आपके पास जो भी कलर है या आपको कोई भी कलर अच्छे लगते हैं ज्यादा पसंद है देखिए अब हम खुल्टी रोपे आ गए हैं तो यहाँ पर देखिए पहले हमने इसको इस साइड से पिंक वाले फंदे फंदे गरीन वाले फंदे पिंक कलर से लेते वे गए थे अब की बार गरीन वाले फंदे उपर की तरफ लेते जाएंगे पिंक वाला एक एक फंदा गरीन कलर से बनाते जाएंगे तो चलिए dishwasher मैं देखिया आपको बताते हैं दो तेन चार पाँच छे color से ले लेंगे अब की बार हमें अब की बार हमें कली को उपर की तरफ लेके जाना है देखें और last के तीन फंदे छोड देंगे last के तीन फंदे छोड देंगे हम और इस पट्टी को देखे साथ में इस तरह से दबा लेंगे ऐसे और इस पट्टी को अंदर की साइड इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और शिर इसलाई में हमें कोई भी चेंज नहीं करना है सीधी सलाई ऐसे ही बनाते वे कम्प्लेट करने है ये देखिए ग्रीन पटी पीछी की तरफ करेंगे जो फंदे जिस कलर से सीधी सलाई में उसी कलर से बनाने हो देखें पिंक पटी को नीचे के तरफ से उपर के आगे के लिए के आएंगे इस तरह से ये देखिए ऐसे लास्ट का पंदा सीधा बना लेंगे ऐसे इस तरह से बन के आएगा देखिए एक बार फिर से बताती हूं मैं आपको यहाँ पर देखिए दो तीन चार पांच चे साथ साथ फंदे बनाए पिंक कलर से एक फंदा गरीन कलर से बना लेंगे पिंक वाला और यहाँ पर देखिए लास्ट के तीन फंदे फिर से छोड़ देंगे यह देखिए तीन फंदे छोड़े हूं आप पिस से इसे पलट जाएंगे सिद इस लाई में जो फंदा जिस कलर से है उसी कलर से बनाएंगे और देखिए एक एक करते वे यहाँ पर हम यह तीन तीन करते वे पिछे की साइड फंदे छोड़ेंगे और यहाँ पर एक करते वे यहाँ पर जिस तरह से हमने तीन फंदे बनाए थे तीन फंदे चोड़ेंगे और ये एक, दो, तीन, चार, चार फंदे हम और साथ में ले लेंगे ग्रीन कलर वाले, पिंक कलर का एक एक फंदा ग्रीन कलर से बनाते जाएंगे, तुछ लिए मैं बना लेते हूं, फिर आपको दिखाऊंगे, देखिए हमने यापर, अब की बार दो, चार, छे, आठ, नो, नो फंदे बच गए हैं ये ग्रीन कलर वाले, इस तरह देखिए, दो, तेन, और यापर देखिए, एक, दो, तेन, चार, पाँच और चै, ये जो चै फंदे हमारे बच्चे हैं, इन फंदों को देखिए, वापी सामे एक बार, फिर से याँ से, इस तरह से देखिए, बनाएंगे, याँ पर देखिए, तीन फंदे पिंक कलर के बनाएंगे, लास्ट वाला फंदा सीधा बना लेंगे, इस तरह से देखिए, अब देखिए, हम याँ पर पूरी रोग, पिंक कलर से बनाएंगे, लास्ट तक सभी फंदे, पिंक कलर से बना लेंगे, इस पट्टे गो टाइट कर लेंगे, इस तरह से देखिए, हमने ये बीच में एक सलाई डाली थी, उसी तरह से हम याँ पर एक सलाई दर्शे और एक सलाई दर्शे बनाएंगे, लास्ट तक देखिए, सभी फंदे बना लेंगे, ऐसे, एक रोई दर्शे बनानी है, किरा दो आप बनाव बना भास्ट दे दो का किरा ये मानि में हमने ये बनाव थे 25 कर दक दो क। वे ख। वे बनावदा राएंगे, बनाव़ इस दर्श shall ले बनावे, बनावदा मेंजे पोरी रो उल्टा-उल्टा बनाएंगे रेखिए लास्ट का फंदा सीधा बनाएंगे लास्ट का फंदा हर सलाई में सीधा बनाना है तो इस तरह से प्रोपर के नारे बनके आएगी भोत इक फिनिशिंग के साथ हमारा देखिए अब हमें क्या करना है यहां पर एक, दो, तेन तेन फंदे पिंक कलर से बनाए और यहां पर देखिए, एक फंदा, यह सब इस फंदे देखिए, गरेन कलर से बना लेंगे यहां पर, लास्ट के तीन फंदे छोड़ देंगे, इस पट्टी को देखिए, साथ में इस पर ऐसे फोल्ड करते वे जाएंगे, तीन फंदे छोड़ देखिए, और वाप इस इस से पलट जाएंगे, इस तरह से देखिए, सीधी सलाई में कोई भी चेंज नहीं करना है, सीधी सलाई ऐसे ही बनानी है, तो चलिए बना लेती हूँ, फिर मैं इक बार आपको दिखाऊंगे, यह देखिए, अब आमें जैसे इस कले को शुरू किया था, शुरू में, उस यह तरह से बनाना है, इस फंदे को उतारेंगे, दो, तेन, और एक फंदा, गरेन वाला पिंक कलर से बना लेंगे, इस तरह से, और देखिए, एक, दो, तेन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उनिस, बीस, और तेन फंदे फिर से छोड़ेंगे, वापिस सही से पलट जाएंगे, देखिए, एक, एक, पंदा, जिस तरह से आमने इस रो में, गरीन वाला एक, एक, पंदा, पिंक कलर से बनाते हुए थे, आम यहापर इस कली में, और फिर हाम उपर की साइड, तो इसी तरह से बनाते हुए, इस पूरे मैट को कंप्लेट करेंगे, देखिए, इस कली में, मैंने, आपको उपर की साइड बढ़ाते हुए, यह भी देखा, और इस तरह से बनाना है, गरीन वाला एक, एक, पंदा, आम पिंक कलर से बनाते हुए, यहापर 9 पंदे बना लेंगे, और पिछे से 3-3 पंदे छोड़ते हुए, जाएंगे, तो इस तरह से बना तो प्लेज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बैल आइकोन है उसे प्रेस कीजिए, ताकि मेरी आने वाली सबी वीडियो की नोटिफ केशन सब से पहले आप तक पोच के, कमेंट बोक्स में लिखके जरूर बताएगा कि आपको म इसलिए इस कली में मैंने पूरा डोर मेट बनाने का तरीका आपको बताया है, जैसे मैंने इस कली को बनाया है, हाफ कली हमने इस तरह से बनाई है और हाफ कली उपर की साइड, इसी तरह से यह हमारा पूरा डोर मेट बनके आएगा, तो प्लीज फ्रेंड्स चैनल को सब्सक कीजिए देखिए मैं थोड़ा सा बनाने के बाद आपको दिखाती हूं